हलो दोस्तों मैं हूँ आरोहियो और आज इस वीडियो में बताऊंगे कि पीरेट के बाद सेफ डेज कौन से हैं जिस में से प्रेग्नेंसी कन्सीव नहीं हो सकती, बच्चा नहीं ठेहरेगा, खत्रा किस दिन नहीं है तो चलिए जानते हैं कि कौन से हैं वो सेफ डेज period के पास save days का अंदाज है, वैसे ही commonly लगाया जा सकता है, यानि कि period से 6 दिन पहले का समय, period का जुड़ी थे, उसे 6 दिन पहले का समय, period के 4 दिन रात का समय, जो है, सबसे safe देखा गया है, कि सबसे safe timing होती है, बहुत सारे लोगों को नहीं पता कि ovulation का period क्या होता है, ovulation के period में ह सिर्फ pregnancy conceive होती है, बाकी 30 days में कभी पैसा नहीं होता, महस कुछ दिनों का समय होता है, 4-5 दिन का समय, जिसमें ovulation period रहता है, और कहें तो सिर्फ 24 hour का ovulation period होता है, जिसमें conceive होता है, इसके बाद किसी में तम्हें relation बनाने से जरूरी नहीं है, कि बच्चा जो है ठहरेगा, या कि किस दिन आपका period हुआ, उसी के साथ आजकर बहुत सारी एप ऐसे आ गए हैं, जो आपके ovulation period को monitor करेंगे, तो download किसे इसी तरह के apps को और अपनी ovulation period को आप जो है monitor कर सकते हैं, तो कैसी लगे ये वीडियो ज़रूर लाइक करना, और इसी तरह बहुत सारी वीडियो के प्लीज चैनल को सब्स्क्राइब ज़रूर करना, थैंक यू सो मच